Sweet Tooth के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे गस और बिग मैन को पुलिस वाले अपने साथ लेके कैंप में जा रहे थे, लेकिन तभी एक एनिमल ग्रुप आता है, यानी कि वही लड़की जो कि थोड़े टाइम पहले भी गस को मार्केट में मिली थी। इन्हीं सारे बच्चों के ग्रुप ने गस को बचा लिया था और साथ ही साथ जनरल एबर्ट भी किसी को ढूंढ रहे थे। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर फोर्थ की शुरुआत होती है, जहाँ पे शायद ये एनिमल ग्रुप बिग मैन को वहीं पे मार देता, लेकिन गस जाके उसे बचा लेता है और कहता है कि ये हमेशा से मेरे साथ रहा है, ये कोई बुरा आदमी नहीं है, इसे मत मारो। गस की बात सुनते हुए एनिमल ग्रुप की लीडर जिसका नाम बियर था, वो बिग मैन को छोड़ देती है, जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है एमी पे। गाइस, हम सभी लोगों ने देखा था कि एमी एक जू के अंदर रहने लगी थी और इसी के साथ उसने एक कैंपेन भी चलाया था जिसके अंदर वो हाइब्रिड बच्चों को अपने पास में सिक्योर रख सकती है। एक दिन एमी के पास में कॉल आता है कि कोई हाइब्रिड बच्चा एमी को देना चाहता है, लेकिन एमी ने अपना एक रूल बना रखा था कि कोई भी अगर हाइब्रिड बच्चा आएगा तो वो एक लोकेशन पे रख दिया जाएगा, एमी उसे वहाँ से अपने साथ ले जाएगी। लेकिन इस बार कॉल करने वाले ने एमी से उसकी लोकेशन पूछी थी। इससे साफ पता चलता है कि ये कोई फ्रॉड आदमी था जो कि हाइब्रिड बच्चों को एमी से चुराना चाहता था। एमी के साथ रहने वाली बच्ची भी अब काफी बड़ी हो चुकी थी, जिसके अंदर पिग के सिम्टम्स थे। एमी इस बच्ची के साथ में बहुत खुश रहा करती थी। ये दोनों साथ साथ में किसी मॉल में शॉपिंग करने भी जाया करते थे, लेकिन एक दिन इन्हें पता चलता है कि शायद इन्हें आसपास से कोई देख लेगा और इनके आसपास में लोग भी आने शुरू हो गए हैं। यहाँ एनिमल ग्रुप के साथ में गस को और बिग मैन को उन्हीं के शेल्टर में लेकर आया जाता है। ये शेल्टर किसी किड हेवन से कम बिल्कुल भी नहीं था, क्योंकि यहाँ पे काफी सारे गेम्स थे। बच्चे यहाँ पे अपने एंटरटेनमेंट के लिए सारी चीजें किया करते थे। गस ने ये चीजें पहली बार देखी थी। गस यहाँ पे वॉल्स के ऊपर एनिमल्स की ड्राइंग देखता है और वो बियर से पूछता है कि आखिर ये क्या चीजें हैं। तब बियर बताती है कि उसी ने इस ग्रुप को एस्टेब्लिश किया है, वो इस ग्रुप की सबसे पहली मेंबर है। जो भी यहाँ पर बच्चा आता है आर्मी में ज्वाइन होने के लिए, वो अपने सबसे फेवरेट कैरेक्टर को यहाँ पे ड्रॉ करता है। इसी के कारण सारे बच्चे अपने अपने फेवरेट एनिमल का मास्क भी पहनते हैं। एक दिन के लिए गस को स्पेशल गेस्ट बनाया जाता है और अब सारे बच्चे अपने अपने पास की चीजें गस के लिए लेकर आते हैं। गस को यहाँ पर एक और दो तीन बच्चे दिखाई देते हैं जो कि कंप्यूटर के ऊपर काफी सारी चीजों को सर्च कर रहे थे। गस के पूछने पे बियर बताती है कि ये हमारे सबसे इंटेलिजेंट ग्रुप है जो कि किसी भी इंसान को कहीं से भी ढूंढ सकता है। इन्हीं लोगों ने तुम्हें भी ढूंढा है। गस जब ये बात सुनता है तो वो सबसे पहले एक ही चीज पूछता है कि तुम्हें पता है कि कोलोराडो कहाँ पर है? मैं वहाँ पर अपनी ममा को ढूंढ रहा हूँ। बियर गस को साइड में लेके जाती है और उसे उसकी ममा की तस्वीर लेके कहती है कि मैं पूरी कोशिश करूंगी तुम्हारी ममा को ढूंढने के लिए, लेकिन ये बात तुम्हारे और मेरे बीच में रहनी चाहिए। इसी के साथ में बियर यहाँ पे गस को बिग मैन के बारे में भी पूछती है कि वो आखिर कौन है और तुम्हें कैसे मिला, और साथ ही साथ अपने बचपन के बारे में भी बताती है कि वो कैसे अकेली बड़ी हुई है। उसके पेरेंट्स काफी टाइम पहले ही मर चुके थे, जैसे कि गस के पापा भी मारे गए। बियर को गस की सिचुएशन काफी हद तक अपनी जैसी दिखाई दे रही थी। जिसके बाद सीन यहाँ पे डॉक्टर आदित्य पे शिफ्ट होता है। वो अभी भी रानी के साथ में बैठ के उन बुक्स को पढ़ रहा था जिससे कि वो क्योर निकाल सके, लेकिन अभी तक भी आदित्य को ऐसा कोई भी फॉर्मूला नहीं पता चला था जिससे कि वो बिना हाइब्रिड्स को मारे ही इस वायरस का कोई भी एंटीडोट बना सके। आदित्य को क्लिनिक से एक कॉल आता है कि उसके लिए कोई डिलीवरी आई है। आदित्य जब बाहर जाता है तो उसे यहाँ नैन्सी मिलती है।
आदित्य की ऐसी हालत देख के नैन्सी पूछ लेती कि तुम्हें आखिर हुआ क्या है और काफी दिन हो गए रानी भी घर से बाहर नहीं निकली है। तो आदित्य झूठ बोल देता है कि कल हम लोगों की एनिवर्सरी थी और वो बहुत थकी हुई थी इसलिए वो बाहर नहीं आई। नैन्सी इसी टाइम आदित्य के घर के बाहर वही फ्लावर्स देखती है जो कि उन लोगों के घर के बाहर रुकते हैं जो लोग इन्फेक्टेड होते हैं। हम उस पूरी सोसाइटी को देखते हैं जहाँ पे कई सारे घर ऐसे भी थे जिन्हें पूरी तरीके से जला दिया गया था। ये सोसाइटी का रूल था कि अगर इस सोसाइटी में कोई भी इन्फेक्टेड हो जाएगा तो उस इंसान को उसी के घर में बांध के जला दिया जाएगा। लेकिन उन लोगों के घर के बाहर काफी सारे फ्लावर्स भी हम देख सकते थे। आदित्य ट्रिक्सी के ऊपर बैठ के अपने क्लिनिक पहुंचता है, जहाँ पे जब वो डिलीवरी रिसीव करता है तो शायद उसे लगा था कि उसे कोई हाइब्रिड मिल जाएगा और शायद वो एक और वैक्सीन बना पाएगा। रानी की तबीयत खराब होती जा रही थी इस कारण, लेकिन उस बॉक्स में कोई भी हाइब्रिड नहीं था। इसका मतलब था कि अभी आर्मी के पास में हाइब्रिड्स की कमी होती जा रही है। आदित्य यहाँ पे किसी तरह का सिग्नल देने के लिए एक रेड शॉट लगाता है। अब जब आदित्य घर पहुंच चुका था तो उसके घर के बाहर से कुछ आवाजें आ रही थी, यानी कि नैन्सी आदित्य से बात करने के बावजूद भी सेटिस्फाइड नहीं थी। इसी के कारण वो रानी से मिलने के लिए घर में घुस गई। वो रानी के मुंह से सुनना चाहती थी कि रानी की तबीयत खराब है और वो इन्फेक्टेड है। आखिरकार बातों ही बातों में नैन्सी की आदित्य और रानी से फाइट हो जाती है। नैन्सी को पता चल चुका था कि रानी इन्फेक्टेड है, लेकिन ये बात अभी तक किसी को भी नहीं बताई गई है और ये बात नैन्सी सबको बाहर बता देगी। आदित्य और रानी उसे समझाने की कोशिश करते हैं कि रानी की जो बीमारी है उससे वो वायरस अब तक किसी को नहीं फैला है, इस बात को तकरीबन दस साल हो गए हैं, तो वो बात ये किसी को भी ना बताए और आदित्य जल्द से जल्द कोई क्योर भी ढूंढ लेगा। इसी के साथ सीन यहाँ पे एमी और उसकी बेटी पे शिफ्ट होता है। एमी ने इस बच्चे के टाइम पास के लिए उसे कई सारी चीजें दिखाई थी और साथ ही साथ हम घर में देख पाते हैं कि यहाँ पे और भी कई सारी स्पीशीज के मिक्स एक साथ में हाइब्रिड रहा करते थे। एमी उन सब का ध्यान रखती थी, लेकिन उन सब में से सिर्फ यही बच्ची थी जो कि ह्यूमंस के जैसी ज्यादा दिखाई देती थी। एमी ने इसे भी काफी सारे रूल सिखा रखे थे। एक दिन हम देखते हैं कि यही बच्चे डिनर के बाद में अपना कुछ बचा हुआ खाना प्लांट्स में जाके डाल देती है। रात होने पे एमी इस बच्ची को अपने साथ में ही रखती है, लेकिन तभी इन लोगों को कुछ आवाज आने लगती है, जैसे कि कोई इनके घर के अंदर घुस गया है। एमी बुरी तरीके से डर चुकी थी, अपने हाथ में गन ले लेती है क्योंकि उसके पास भागने का भी कोई अल्टरनेट रास्ता नहीं था। लेकिन झाड़ियों से निकल के आता है एक और छोटा सा हाइब्रिड। असल के अंदर ये इस बच्ची का दोस्त था जिसका नाम बॉबी था। ये भी एक हाइब्रिड ही है और इस बच्ची के कहने के कारण एमी अब इसे भी अपने साथ ही रख लेती है। सीन यहाँ एनिमल ग्रुप के अंदर शिफ्ट होता है क्योंकि गस ने पूछा था कि आखिर बिग मैन इस टाइम पे कहाँ है। गस यहाँ बिग मैन से मिलने के लिए आता है तो उसे पता चलता है कि यहाँ के बच्चों ने बिग मैन को बहुत परेशान किया है और टॉर्चर भी किया है। ये बच्चे मिलके बिग मैन को मारने भी वाले हैं। बियर गुस्से में आ जाती है और वो चाहती थी कि बिग मैन गस को सारी सच्चाई बताए कि आखिर वो किस तरीके का इंसान है, लेकिन बिग मैन गस से काफी ज्यादा अटैच हो चुका था, इसी कारण वो गस को प्रोटेक्ट कर रहा था और वो बता भी नहीं पाता कि आखिर उसने क्या किया है अपने पास्ट में। लोगों को मारने के लिए यहाँ पर एक अलग सी जगह बनाई गई थी, खास करके यहाँ पे लास्ट मैन को मारा जाता था अगर कोई पकड़ा जाता है तो। सारे बच्चे एक साथ में इस चीज को सेलिब्रेट करने के लिए आसपास में खड़े थे। एक कंटेनर के अंदर एक टाइगर को रखा गया था और प्लान यही था कि उस टाइगर को बिग मैन के ऊपर छोड़ दिया जाएगा, लेकिन गस ऐसा करने से साफ मना कर देता है और बियर से रिक्वेस्ट करता है कि प्लीज उसे छोड़ दो उसने आज तक कुछ बुरा नहीं किया है, उसने हमेशा मेरी हेल्प ही की है, वो मुझे मेरी मॉम तक लेके जा रहा है। ये सारी बातें बियर अंडरस्टैंड कर लेती है, लेकिन बियर जब उसे रोकने वाली थी तो टाइगर नाम की लड़की उस कंटेनर को ओपन करवा देती है और कहती है कि ये आदमी बहुत बुरा है और हम इसे मार के ही रहेंगे। उस कंटेनर में से जैसे ही टाइगर बाहर आता है तो गस कूद के बिग मैन के सामने चला जाता है। मानो कि गस उस टाइगर से आई कांटेक्ट कर पा रहा है और उसे समझा रहा है कि तुम्हें बिग मैन को नहीं मारना है। अब बियर के मना करने के बाद में टाइगर वहाँ खुद को इस ग्रुप का नया लीडर बना देती है। देखते ही देखते दोनों तरफ से ग्रुप के मेंबर्स आपस में झगड़ा करना स्टार्ट कर देते हैं। इस बीच के अंदर गस और बिग मैन तो यहाँ से चले जाते हैं। सेम टाइम पे हम आदित्य को देखते हैं जो कि नैन्सी को इस टाइम पे रोक ही रहा था कि आप प्लीज बाहर मत जाइए, किसी को भी मत बताइए, लेकिन नैन्सी यहाँ ट्रिक्सी के बिल्कुल सामने खड़ी थी और ट्रिक्सी नैन्सी को बहुत बुरी तरीके से मारती है। अब इस चीज को देख के हम कह सकते हैं कि जानवर कितने वफादार होते हैं। हालांकि इसमें किसी का कोई इंटेंशन नहीं था नैन्सी को मारने का और ना ही किसी का कसूर था, लेकिन फिर भी नैन्सी मारी जाती है। अब ये बात किसी को ना पता चले, इसी के कारण आदित्य और रानी नैन्सी को उठा के अपने घर में ले आते हैं और इसी के साथ गाइस ये शानदार एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगले एपिसोड में, तब तक के लिए टाटा।